हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. और आज मैं बनाऊँगी Spring onion ki sabji, हरे प्याज की सब्ज़ी बना रही हूँ आज मैं। और हरी प्याज मैं ऐसे काट के रखी हूँ, एक बाउल दिख रही है, पक्के कम हो जाएगी। और ये ली हूँ मैं तुअर की दाल, थोड़ा सा भिगने रखी हूँ मैं, दस मिनट पहले रखी हूँ भिगो के। आधा बाउल है तुअर की दाल, ये सौ ग्राम है पीनट्स मूंगफली, मैं इसे भून ली हूँ। मूंगफली ज़्यादा डालिएगा, टेस्ट अच्छा आता है। ये रेसिपी मैं महाराष्ट्रियन स्टाइल में बना रही हूँ। जवार की रोटी के साथ बहुत टेस्टी लगती है ये हरी प्याज की सब्ज़ी। ये लाल मिर्च का पाउडर ली हूँ मैं डेढ़ टेबल स्पून, डेढ़ चम्मच है। नमक ली हूँ मैं एक टीस्पून और हल्दी पाउडर है हाफ़ टी स्पून। ये राई ली हूँ मैं हाफ़ टी स्पून और ज़ीरा ली हूँ मैं वन फोर टी स्पून। हम गैस ऑन करके तपेली रखेंगे, उसमें डालेंगे एक चम्मच तेल। मैं अंदाज से डाल रही हूँ। और राई और जीरा साथ में डालेंगे। राई को हम तड़कने देंगे जब तक जीरा भी अच्छे से फ्राई हो जाएगा। मैं ये मूंगफली पीस ली हूँ। बहुत सिंपल तरीके से बनती है ये हरी प्याज की सब्ज़ी। और इसे निचोड़ के डालूँगी मैं, हमें इसमें पानी नहीं चाहिए। मैं धो के थोड़ा पानी रखी हूँ उसमें और अब निचोड़ के डाल रही हूँ। बहुत से लोग बनाते होंगे इस तरीके से हरी प्याज की सब्ज़ी। एक टमाटर ली हूँ मैं छोटा सा और वो डाल रही हूँ काट के इसमें। टमाटर ऑप्शनल है, अगर डालना है तो डालिए वरना स्किप कर दीजिए। अब हम इसमें डालेंगे लाल मिर्च, हल्दी पाउडर और नमक। नमक टेस्ट अकॉर्डिंग डालिए, स्वाद अनुसार नमक यूज़ करिए। ये जैसी प्याज पकने लग जाती है तो इसका पानी हो जाता है। अब इसमें डालेंगे हम भिगी हुई तुअर की दाल। पानी निथार के डाल रही हूँ मैं तुअर की दाल भी, हमें पानी नहीं चाहिए, प्याज का पानी हो जाएगा। अब हम डालेंगे इसमें पिसी हुई मूंगफली।
मूंगफली से टेस्ट अच्छा आता है ये हरी सब्ज़ी में, हरी प्याज की सब्ज़ी में। और मैंने दाल तुअर की भिगा के डाली हुई इसमें। हम पानी नहीं डाल रहे हैं सब्ज़ी में, पानी के साथ पक जाती है, लेकिन मैं इसमें पानी नहीं डाल रही इसलिए थोड़ा भिगोई हूँ। तो प्याज के साथ में हल्की सी पक जाएगी और हल्का सा कच्ची रहेगी। अच्छी लगती है ऐसी वाली तुअर की दाल इसमें, हल्की सी पकी हुई। एकदम गलानी नहीं है हमें इसमें तुअर की दाल। और ढक्कन ढक के रखेंगे हम पाँच मिनट के लिए। पाँच मिनट बाद देखते हैं। अरे रेडी हो गई है हमारी हरी प्याज की सब्ज़ी। लो फ्लेम पे ही पकाइएगा। फ्लेम को ना हाई रखना है, ना मीडियम फ्लेम रखना है, लो फ्लेम पे ही पकाना है। आप भी बनाइए यह हरी प्याज वाली सब्ज़ी। और जवार की रोटी के साथ ट्राई करिए। मैं जवार की रोटी भी अपलोड करूँगी। प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.